लमस्कार दोस्तों बदबस स्वागत आपको हमारे चैनल में दोस्तों आज की वीडियो में आपको एक बहुत ही अच्छी जानकरी देने वाला हूं जिसमें मैं आपको आपके आधार नंबर और मोबाइल नंबर से जुड़ी जानकरी दूँगा दोस्तों आपने हल की दिनों में सुना होगा कि आधार नंबर को मोबाइल नंबर के साथ लिंक करना अनिवार ये कर दिया गया था और ऐसा ना करने पर हमारे मोबाइल नंबर को बंद करने के लिए भी बताया जाता था लेकिन आपको बता दें कि सुप्रीम कोट ने अब ये ओर्डर कर दिये हैं कि आपको अपने आधार नंबर के साथ मोबाइल नंबर को लिंक करना जरूरी नहीं है दोस्तो सुप्रीम कोट ने मान लिया है कि सभी लोगों को अपने निजी जानकारियों को छुपा कर रखने का अधिकार है इसी बात को लेकर सुप्रीम कोट में कई दिनों से केस चल रहा था और सुप्रीम कोट ने अब इस बात पे स्विक्रती दे दी है कि सभी लोगों को अपनी निजी जानकारियां गुप्त रखने का अधिकार है दोस्तों पेले अभी बीच के दिनों में आपने भी सुनाई होगा काफी शोर मचाया गया था इस बात को लेकर कि आधार नंबर को सभी जगों के साथ लिंक करना जरूरी है जिसमें से मोबाइल नंबर को भी एक जरूरी चीज बता दिया गया था कि मोबाइल नंबर के साथ भी अब हमें आधार नंबर लिंक करना होगा और आपने नोटिस भी किया होगा कि जब हमने अपने आधार नंबर को मोबाइल के साथ लिंक करा दिया तो कई companies के हमारे पास message भी आने लग गए थे कई तरह की service के message भी आते थे phone भी आने लग गए थे तो Supreme Court ने माना कि इस तरह की services start हुई थी यानि कि आधार number से जो हमने mobile number लिंग करा था तो हमारा data जो है वो दूसरी companies के पास भी जाने लगा था यानि कि data leak होने लगा था तो इसलिए Supreme Court ने अब ये order कर दिये है कि अपने आधा number को mobile number के साथ link कराना जरूरी नहीं है अगर आपने करा लिया है तो कोई बात नहीं अगर आपने नहीं कराया तो अब आपको कराने की कोई जरूरत नहीं है तो दोस्तों ये एक जानकारी थी अभी Supreme Court ने जो बड़ा फैसला दिया है कि अपने आधार से mobile number को जोड़ना अब जरूरी नहीं होगा तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताईए अगर आपको अच्छे लगी है तो और इसे like जरूर कीजिए अपने दोस्तों अपने परिवार के साथ बीचे शेर कीजिए इसके बारे में उन्हें बताईए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए